हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त एजाज शाह। फ्रेंड्स, shiba inu के एक और वीडियो के साथ मैं हूं आपके सामने और shiba का डेली डोज हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। मार्केट रैंकिंग shiba की दोस्तों थर्टींथ नंबर पर है और ट्रेडिंग में दोस्तों इजाफा हुआ है, तो 3.63% जो है वो इजाफे के बाद इस वक्त shiba inu की प्राइस 0.00004419 पर है। आप देख सकते हैं ये इंक्रीजमेंट आई थी और प्राइस 447 तक गया था, उसके बाद फिर नीचे आया और अगेन जो है वो ऊपर चला गया है। तो यहाँ पर कंसोलिडेशन मूड अभी shiba inu का चल रहा है। जो अप ट्रेंड शुरू हुआ था वो अभी तक कायम है और प्राइस जो है वो नीचे जाने के बाद बाउंस अप कर गई है। सेम ट्रेंड लाइन और और रेजिस्टेंस दोस्तों मैंने रखी हुई है, लेकिन यहाँ पर ये नई रेजिस्टेंस मैंने बनाई है आज के लिए। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि ये एक तरह से क्रूजुअल है। कम से कम मैं ये चाहता हूँ, मैं मतलब मेरे चाहने से होगा तो नहीं, लेकिन मकसद ये है कि यहाँ तक 0.000047 तक प्राइस पहुंचने के बाद इस रेजिस्टेंस को मतलब ऊपर अगर ले जाता है तो हम सबके लिए अच्छा होगा। हम ये मतलब ये इसलिए कह रहा हूं दोस्तों कि यहाँ के बाद प्राइस के ऊपर जाने के चांसेस हैं। ये आज हो जाए, कल हो, परसों हो, तो फिर ये है कि हम इस अप ट्रेंड को देखेंगे। दूसरी बात दोस्तों ये है कि अगर नीचे भी आता है तो ये क्लोज कैंडल जो है वो कहाँ पर क्लोज होती है ये देखना ज़रूरी है। मतलब ये कि ये जो ट्रेंड लाइन नीचे मैंने बनाया हुआ है इससे प्राइस नीचे ना आए, मतलब हम सब के लिए ये बहुत अच्छा होगा और यहीं से प्रूव होगा कि अप ट्रेंड में shiba inu अभी भी मौजूद है। और ये दिसंबर का दोस्तों मंथ चल रहा है, अगर अप ट्रेंड में ही shiba inu रहता है तो उससे ये होगा कि डे बाय डे अब ज़्यादातर एक्सपेक्ट किया जा रहा है, बोथ ऑफ the sides मौजूद हैं क्रिप्टो मार्केट में। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये दिसंबर जो है वो डंपिंग का होगा, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि दिसंबर के एंड तक कॉइन्स की प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा ऊपर जाने के चांसेस हैं। लेकिन दोस्तों दिसंबर में अगर प्राइस नीचे भी जाते हैं तो जनवरी फरवरी तक प्राइस जो लास्ट 2021 के जनवरी फरवरी में हमने देखा था till the March and till the April and May, तो यह है कि प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई पकड़ गई थी और ऊपर चली गई थी। ये ज़रूरी भी नहीं है कि जो लास्ट ईयर हुआ वो अभी भी हो, लेकिन हम जाहिर सी बात है हिस्ट्री से ही लेसन्स लिया करते हैं, तो यहाँ पर यही चीज़ जो है वो अभी हम कर सकते हैं। Shiba Inu and nine more of the biggest hits 2021 के दोस्तों जो है उसमें नंबर वन पर तो अभी भी आप देख सकते हैं बिटकॉइन ही मौजूद है, दूसरे नंबर पर Ethereum और उसके बाद डॉज कॉइन और दोस्तों चौथे नंबर पर shiba inu coin आपको यहाँ पर नजर आता है, फिर कार्डानो है, सोलाना है और XRP है। तो अब ये जो लिस्ट है दोस्तों, कहने का मकसद ये है कि ये टॉप की जो डिफरेंट लिस्ट बन रही है 2021 की, उसमें ऑलमोस्ट सब में ही shiba inu हमें नज़र आएगा, क्योंकि पॉपुलैरिटी के हिसाब से देखा जाए या फिर ये कहा जाए कि मोस्ट डिस्कस्ड क्रिप्टो करेंसी, उसमें तो मे बी जो है वो बिटकॉइन के बाद दूसरे नंबर पर shiba inu का या फिर मे बी पहले नंबर पर भी नाम आ सकता है। ये shiba inu को क्रेडिट हासिल है। उसके बाद दोस्तों नाउ पेमेंट्स की जानिब से एक आर्टिकल आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि SHIB burning philosophy why burning SHIB token is a new trend. तो ये एक बर्निंग शिब टोकन जो है वो एक न्यू ट्रेंड आया है, इसको नया ट्रेंड बनाना है ऐसा कह लें, क्योंकि इसकी एक अपनी फिलोसॉफी है। वो क्यों है, यहाँ पर इसके लिए बहुत सारी चीज़ें आपके आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों शेयर की गई हैं। नंबर वन तो ये यहाँ पर दोस्तों इंट्रोडक्शन है shiba inu का, उसके बाद गेटवे का बताया गया है कि नाउ पेमेंट्स ने गेटवे बना दिया है। की पॉइंट्स इसके देख लेते हैं। SHIB has evolved from a meme token into one of the most promising crypto assets in the world. तो ये बिल्कुल shiba inu ने किया है, इसको एक मीम टोकन के तौर पर ही देखा जाता था, लेकिन उसके बाद ये है कि shiba inu की कम्युनिटी जो है वो तो ये मानने के लिए भी तैयार नहीं कि भाई हम मीम टोकन है। मैं भी उनमें से शामिल हूँ। हम नहीं कहते कि भाई हम अब मीम टोकन है, क्योंकि एक मीम टोकन के पास दोस्तों कोई भी इकोसिस्टम वगैरह नहीं हुआ करता, लेकिन shiba के पास एक बहुत ही स्ट्रांग इकोसिस्टम भी मौजूद है, कम्युनिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉमिसिंग है as like you and me. और दोस्तों shiba स्वैप भी मौजूद है, डिफरेंट चीज़ें अभी अपकमिंग है और उनकी रिपीटेशन मैं नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पर सिर्फ आपको इकोसिस्टम के बारे में थोड़ा बताना है क्योंकि यहाँ पर जिक्र आ गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं what is coin burning in the first place. तो कॉइन बर्निंग क्या है ये ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन दोस्तों आप अगर नए हैं चैनल पर या आपको नहीं पता तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि आप चैनल को जाहिर सी बात है दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें ताकि आप तक मेरी इन्फॉर्मेशन, मेरी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पहुँचते रहें। बर्निंग दोस्तों एक ऐसी चीज़ होती है टोकन्स की जहाँ से, क्योंकि आप एक गलत एड्रेस पर टोकन भेजते हैं तो वहाँ से रिटर्न नहीं हो सकते, एक सही एड्रेस पे भेजते हैं तो भी वो ऑनर जो है जिसको आपने सेंड किए हैं या गलती से उसके पास चले गए तो सिर्फ वही आपको रीसेंड कर सकता है, वैसे उस, उसको उनको लौटाने का कोई तरीक़ेकार मौजूद नहीं है अभी तक क्रिप्टो करेंसी में। तो यह है कि एक गलत एड्रेस पर जो कि एग्जिस्ट ही ना करता हो वहाँ पर आप अपने टोकन भेजते हैं तो इसको बर्निंग कहा जाता है। shiba inu की बर्निंग दोस्तों इसलिए बहुत ज़्यादा मतलब पॉपुलर हुई क्योंकि नंबर वन पर इसमें आप देख सकते हैं विटालिक बटन जो है उन्होंने 50 परसेंट का एक हिस्सा जो है वो बर्न कर दिया जो कि उनके वॉलेट में shiba inu की टीम मतलब रयोशी की जानिब से भेजे गए थे। उसकी एक स्पेसिफिक क्वांटिटी उन्होंने इंडिया कोविड रिलीफ फंड को भेज दी, बाकी उन्होंने बर्न किए। उसके बाद एक किराए आई मार्केट में shiba inu की, जैसे ही पॉपुलैरिटी में इंक्रीजमेंट हमें नजर आई तो ये हुआ कि भाई shiba की जो टोटल सप्लाई है या सर्कुलेटिंग जो सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा है, इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं बन सकती। उस वक्त तो ये जो प्राइस अभी हम देखते हैं ये भी नहीं थी दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा ऊपर है प्राइस। जब ये किराया शुरू हुआ था तब तो प्राइस बिल्कुल भी मतलब लो था। और इस प्राइस बनने में बर्निंग का I don't think so कि कोई ज़्यादा रोल है, क्योंकि हम देखते हैं कि एक्चुअली मार्केट कैप बहुत ज़्यादा बढ़ी है, तो मार्केट कैप बढ़ने की वजह से ये प्राइस अभी हमें दिख रहा है। मार्केट कैप घट जाएगी तो प्राइस भी घट जाएगी। लो सप्लाई में ये होता है भले ही मार्केट कैप कम हो लेकिन दोस्तों प्राइजेस जो है वो टोकन्स की बहुत ज़्यादा हुआ करती हैं। अब बात यहाँ पर तो ये है कि इतनी ज़्यादा हमें मार्केट कैप चाहिए कि जितने एग्जिस्ट ही पैसे शायद दुनिया में नहीं करते, इतने पैसे कहाँ है कि इसकी प्राइस जो है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन तक पहुँचे। अब उसके लिए ज़रूरी है कि बर्निंग की जाए। तो ये एक मार्केट में ट्रेंड आया और लोगों ने अपनी तरफ से बर्निंग स्टार्ट कर दी, मतलब वो खुद बर्न करना शुरू हो गए। फॉर एग्जांपल किसी के पास बिलियंस ऑफ टोकन्स पड़े तो उसने उसमें से एक स्पेसिफिक क्वांटिटी जो है वो बर्न कर दी। हर किसी ने ऐसा करना शुरू किया। मैंने भी शुरू में कुछ टोकन्स जो है वो बर्न किए थे। अब बाद में मैंने भी कहा है कि भाई हम सब मिलकर भी कुछ बर्निंग करें। स्टीवन कूपर बर्निंग कर रहे हैं, डिफरेंट तरह से बर्निंग का सिलसिला जारी है। नाउ पेमेंट्स ने दोस्तों ये कहा हुआ है कि हम ten percent of our profit जो है वो बर्न करेंगे। तो इन्होंने यहाँ पर ये बताया है कि आप अगर बर्न करना चाहते हैं टोकन तो एक तरीका यह है कि यहाँ पर आप नाउ पेमेंट्स के ज़रिए जो है वो ख़रीदो फरोख्त करें या फिर अपना एक कोई भी स्टोर वगैरह बनाएं और फिर उसकी इंटीग्रेशन यहाँ से करें, तो आप ये सारा कुछ जो है वो बर्निंग का एक तरीक़ेकार बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कुछ स्टोर्स यहाँ पर शेयर किए गए हैं जो कि SHIBA को नाउ पेमेंट्स के जरिए इस वक्त एक्सपेक्ट कर रहे हैं। उसमें नंबर वन पर आ जाता है दोस्तों SHIBA स्वाग। अब ये SHIBA स्वाग क्या है ये नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको ये इन सारे की डिटेल बताऊंगा। उसके बाद है Shiba Inu कैफे दोस्तों, और थर्ड नंबर पर आता है एक्सप्रेसिफाई। ये आपके सामने है, ये मैं मतलब अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ठीक। और इन पर अलग से वीडियो बनाकर मैं कल आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों बारी आ जाती है ग्रीन जूस सिस्टम की। एंड then दोस्तों आप देख सकते हैं शिब आर्मी मूवमेंट, ये भी एक स्टोर है। अभी यहाँ पर सारे जो है वो शेयर नहीं किए गए क्योंकि ऑलमोस्ट दोस्तों 375 इस तरह के स्टोर्स वगैरह हैं, डिफरेंट दुकानें हैं जो भी कह लें, लेकिन वो Shiba Inu को एक्सेप्ट कर रहे हैं। उसमें बहुत बड़ा नाम दोस्तों एएमसी का आ जाता है। उसके बाद स्टीवन कूपर जो कुछ कर रहे हैं वो आ जाता है। और दोस्तों इस तरह के और भी मतलब अभी आने वाले दिनों में यहाँ पर देखने में हमें मिलेंगे जिनकी बातचीत जो है वो Shiba Inu की टीम से चल रही है। इसीलिए मैं हमेशा सेम मैसेज आपको कन्वे करता हूँ और हमेशा आपसे दोस्तों यही कहता हूँ कि अपने टोकन दोस्तों संभाल कर रखें, ये टोकन आपको आने वाले वक्त में बहुत ज़्यादा गेन दे सकते हैं। आल्दो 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 मैं आपसे दोस्तों ये भी कहता हूँ कि ये क्रिप्टो मार्केट है दोस्तों, यहाँ पर एवरीथिंग इज पॉसिबल। आपका मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Shiba Inu में इस वक्त 26 बिलियन डॉलर लगे हुए हैं। तो यहाँ से दोस्तों ऑलमोस्ट जो है ना वो 28 26 बिलियन डॉलर निकले भी हैं रिसेंटली, मतलब अक्टूबर के बाद ये इतने पैसे निकल चुके हैं। और ये वापस यहाँ पर लगना या उसका डबल लगना कोई बड़ा मसला भी नहीं है, किसी भी वक्त लग सकते हैं क्योंकि ये क्रिप्टो है, किसी ने भी नहीं सोचा होगा। सेम चीज़ मैं दोहराता हूँ कि बिटकॉइन की प्राइस 68,000 डॉलर तक जाएगी। ये मैं 2011 2010 की बात कर रहा हूँ क्योंकि मुझे भी किसी ने कहा था कि भाई आप यहाँ से जो है ना वो बिटकॉइन हासिल कर सकते हो, लेकिन I was not serious about it. तो मैंने वहाँ पर जो है ना उस बा, उस बात को सीरियस नहीं लिया। मैंने बोला यार ये पता नहीं क्या कह रहा है, बक रहा है।
तो इस वजह से ये हुआ कि मैं अब सोचता हूँ कि मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया, क्योंकि उस वक्त दोस्तों बिटकॉइन का रिवार्ड जो है वो बहुत ज़्यादा था। ये आप देख सकते हैं health care company add SHIB to its balance sheet. ये जो एक हेल्थ केयर कंपनी है, जो डॉक्टर ऑनलाइन, पता नहीं क्या उसका नाम था, अभी मैं भूल गया हूँ, आपके साथ बाद में शेयर कर दूंगा। लेकिन उन्होंने अपनी बैलेंस शीट में SHIBA को जो, जो है ना वो बाय करके रख लिया है और उन्होंने कहा हुआ है कि हम SHIBA को as a payment method accept करेंगे। तो इस तरह की डिफरेंट अभी चीज़ें जो है वो चल रही हैं। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ी रुकावट है, ये भी मैं आपको बता दूँ। वो रुकावट है दोस्तों ट्रांजैक्शन फ़ी, क्योंकि हम Ethereum की ब्लॉकचेन पर हैं और Ethereum की ब्लॉकचेन पर फ़ीस ट्रांजैक्शन में बहुत ज़्यादा कटा करती हैं। एक तरह से फ़ायदा है SHIBA को कि होल्ड करके बहुत सारे लोग जो है वो डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस पर रखे हुए हैं इसमें, क्योंकि ट्रांजैक्शन फ़ीस बहुत ज़्यादा कटती है। लेकिन एक तरह से नुकसान भी है, क्योंकि अगर कोई स्टोर एक्सेप्ट भी कर रहा है SHIBA को, तो मैं किस तरह से उसको जो है ना वो वहाँ पर पेमेंट करूँ और कोई चीज़ बाय करूँ, क्योंकि फ़ीस में मेरे पैसे ज़्यादा चले जाएंगे एज़ कम्पेयर टू जो, जो चीज़ मुझे बाय करनी है उसके। इसलिए Shibarium का बड़ा शिद्दत से और प्यार से इंतज़ार है कि Shibarium जब आएगा तो ये फ़ीस के चक्कर से हम किसी हद तक निकल पाएंगे। तो उसके बाद दोस्तों ये सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी, SHIBA का यूजेज जो यूटिलिटी जिसे हम कहते हैं वो बढ़ जाएगी। आने वाले दिनों में हम सब होप करते हैं कि SHIBA की प्राइस इससे भी ज़्यादा हमें दिखने में मिलेगी। मार्केट रैंकिंग को अगर देखेंगे, फॉर एग्जांपल अगर पाँच साल बाद हम मार्केट रैंक को देख रहे होंगे तो वहीं पर रुकी हुई हो ट्वेल्थ या फिर थर्टीन्थ या फिर इवन ट्वेंटियथ नंबर पर, तो हम कहेंगे कि यार कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। तो मेरा ख्याल है दोस्तों मार्केट कैप जब बढ़ता है टोकन्स का तो सबका बढ़ता है, सिर्फ SHIBA का तो नहीं बढ़ेगा। बिटकॉइन पता नहीं कहाँ से कहाँ चली जाएगी। अब 2013 में बिटकॉइन का मार्केट कैप जो है वो आज वाला नहीं था, आज बहुत ज़्यादा है। इस तरह से ये चीज़ें इंक्रीज़ होती रहेंगी डे बाय डे। क्रिप्टो में जो है ना वो पैसे लगते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा न्यू इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, तो वो पैसा लेकर आएंगे। पैसा कोई SHIBA में आएगा, कोई बिटकॉइन में आएगा, कोई Ethereum में, कोई सोलाना में, इस तरह से इंक्रीजमेंट होती जाएगी मार्केट कैप की। I hope so कि आप ये सारी चीज़ें जो भी मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर की हैं आपको ज़रूर समझ में आई होंगी, अच्छी भी लगी होंगी। अगर आई हैं तो वीडियो को लाइक करना बनता है दोस्तों, और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।